Hello everyone, सो कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के expected cutoff की बात करेंगे कि 2nd Round में क्या कट ऑफ रह सकता है प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का। ऐसे बच्चे जो कि इस चैनल पे नए हैं, मैं उनको बता दूं कि इस चैनल में हम MBBS counseling से रिलेटेड आपको गाइडेंस प्रोवाइड कराते हैं और आपको ये बताते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है और आपके जो भी मार्क्स है उस बेसिस पे आपको कौन सा कॉलेज लेना चाहिए, कौन सा कॉलेज आपके लिए सबसे बेस्ट है। ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाती है। ऐसे बच्चे जिनका इस ईयर सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है या फिर वो कुछ मार्क्स के कारण रुक जा रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को भी हम गाइड करेंगे। और ऐसे बच्चे जिनका सिलेक्शन neet में हो चुका है, अब वो MBBS कॉलेज में एडमिशन ले चुके हैं, उनके लिए भी हमारे लिए हमारे पास बहुत सारे प्लान हैं। तो हम दोनों प्रकार के बच्चों को गाइडेंस इस चैनल पे प्रोवाइड करते रहेंगे, तो आप हमारे चैनल से लगातार जुड़े रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो टॉप हम कॉलेज किसे बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे कॉलेज जिनका बहुत हाई कट ऑफ जाता है। हाई कट ऑफ मतलब वो कॉलेज अच्छे होंगे इसलिए तो उनका हाई कट ऑफ जाता है, इसलिए हर, इसलिए उन्हें हर कोई लेना पसंद करता है। तो जो हाई कट ऑफ वाले कॉलेज होते हैं उन्हें हम बोलते हैं टॉप कॉलेज। और बॉटम में कौन से कॉलेज आते हैं जिन्हें कट ऑफ सबसे कम जाता है। सबसे कम जाने के पीछे ये कि उन्हें बच्चा उतना पसंद नहीं करता, ठीक है। तो अच्छे कॉलेज को कोई पसंद करेगा ना। तो अब टॉप और बॉटम जो कॉलेज होते हैं उनको, उनमें प्राइवेट कॉलेज भी होते हैं और गवर्नमेंट कॉलेज भी होते हैं। अब हम कैसे डिसाइड करें कि हमें कौन सा कॉलेज लेना है। अब हमारे यदि मार्क्स बहुत अच्छे हैं तो हम टॉप कॉलेज लेना पसंद करेंगे, लेकिन हमारे मार्क्स मिडिल रेंज में है तो हम बीच वाले कॉलेज लेंगे, और हमारे मार्क्स बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे हैं कि हमें बस गवर्नमेंट या फिर बस प्राइवेट ही मिल सकता है नीचे वाला, तो उस टाइम पे हम ऐसे कॉलेज चूज़ करते हैं, ठीक। अब सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो कट ऑफ होता है वो डिसाइड कैसे होता है, है ना। हाँ, क्योंकि 2nd Round में हमेशा बोला जाता है कि स-, कट ऑफ कम होता है, लेकिन कैसे कम होता है तो वही मैं आपको सिखाने का ट्राई करता हूँ। तो आप अच्छे से देखिए और समझिए कि कट ऑफ कैसे कम होता है, ठीक है। तो जो कट ऑफ कम होता है उसका मेन रीज़न होता है अपग्रेडेशन, ठीक। अभी जब आप फर्स्ट राउंड में एडमिशन लिए, अब आप जब 2nd Round में अभी जाएंगे तो बहुत सारे बच्चे एडमिशन लेने के बाद अपना कॉलेज अपग्रेड कराते हैं। तो अपग्रेडेशन कराने से दो चीज़ें होती है, या तो आपकी कैटेगरी अपग्रेड हो जाएगी या फिर आपका कॉलेज अपग्रेड हो जाएगा। मैंने पहले की वीडियो में भी आपको ये समझाने का ट्राई किया है, लेकिन इस वीडियो में फिर मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा कैसे होता है, क्योंकि यहाँ बात कट ऑफ के डिक्रीज होने से रिलेटेड आई है, तो आपको यहाँ पे जानना बहुत ज़रूरी है। कैटेगरी अपग्रेडेशन मीन्स यदि जनरली ये होता है कि जो ओबीसी और जो ईडब्ल्यूएस के बच्चे होते हैं इनके मार्क्स अच्छे होते हैं, यदि इनके मार्क्स जनरल कैटेगरी से भी ज़्यादा हो तो इन्हें अपग्रेडेशन के दौरान यदि कॉलेज अपग्रेड नहीं होता तो उनकी सीट अपग्रेड हो जाती है। मीन्स ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का बच्चा जनरल की सीट ले लेता है। तो सपोज मान लीजिए कि यहाँ पे 5 से 10 ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस ने जनरल की सीट ले लिए, तो अब इतनी सीट वैकेंट हो गई इस कैटेगरी की। जब इतनी सीट इस कैटेगरी की वैकेंट हो गई तो वहाँ पे अब नीचे से 5 से 10 बच्चे इस कैटेगरी में आ जाएंगे। तो इसका मतलब 5 से 10 और न्यू बच्चों का सिलेक्शन हुआ, that means cut off decrease हुआ, ठीक है। तो ये होता है पहला फैक्टर। सेकंड फैक्टर होता है कॉलेज अपग्रेडेशन। अब यदि आपको सपोज आपको फर्स्ट राउंड में सैम्स इंदौर मिला प्राइवेट कॉलेज है जो कि अब आपने अपग्रेडेशन कराया, ठीक है, तो आपको अब 2nd Round में जीएमसी सतना मिल गया। अब देखिए कि जीएमसी सतना में सीट वैकेंट कैसे हुई, तो वो यही सब फैक्टर होते हैं जो ये टॉप मैंने आपको कॉलेज बताया। इसमें से बच्चे कुछ ऑल इंडिया में चले जाते हैं, कुछ की कैटेगरी अपग्रेड हो जाती है। सपोज मान लीजिए कि, अ, सिर्फ एक कॉलेज की ही मैं बात करूँ, एमजीएम इंदौर की, तो उसमें सपोज कि ऐसे 5 कन्वर्जन हुए कि ओबीसी से बच्चे यूआर में चले गए, तो सिर्फ इसी कॉलेज में 5 ओबीसी की सीट वैकेंट हो गई। ऐसे ही उसके नीचे के भी जितने कॉलेज है उनमें भी ऐसा ऐसा हो के बहुत सारी सीट वैकेंट हो जाती है, इसलिए जो कट ऑफ हो जाता है 2nd Round का वो डिक्रीज़ हो जाता है। तो I hope कि आप समझ रहे होंगे कि दो चीज़ें होती है, एक तो कैटेगरी अपग्रेडेशन, दूसरा कॉलेज अपग्रेडेशन। तो यहाँ पे जो बॉर्डर लाइन पे बच्चा है, सपोज इसके 5 से 6 मार्क्स का, का डिफरेंस रहा होगा जीएमसी सतना और सैम्स के बीच, तो इतना फिर कट ऑफ डिक्रीज हो जाता है due to the this two factors. I hope कि आप समझ गए होंगे। अब देखिए कि जो टॉप के कॉलेज है, टॉप के कॉलेज में कौन से आएंगे, जो गवर्नमेंट के सबसे बेस्ट कॉलेज है उनमें 4 कॉलेज आते हैं, MGM Indore, GMC Bhopal, NSCB Jabalpur and GRMC Gwalior. अब देखिए कि अभी आपने नोटिस देखा होगा एमपीडीएमई की साइट पे कि जो फर्स्ट राउंड की जो रिपोर्टिंग की डेट है उसे बढ़ा दी गई है। बढ़ाया क्यों गया है, क्योंकि जो ऑल इंडिया का 2nd Round है उसकी भी डेट थोड़ी इंक्रीज़ हो गई है, तो उसका जो अलॉटमेंट है उसके अलॉटमेंट आने के बाद ही एमपी का 2nd Round start होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ऐसे बच्चे जिन्होंने एमपी के फर्स्ट राउंड में एडमिशन उन्हें ले लिया है या फिर कॉलेज मिल गया है, लेकिन उन्होंने ऑल इंडिया के भी 2nd Round में पार्टिसिपेट किया है ताकि उन्हें ऑल इंडिया से कोई दूसरा अच्छा कॉलेज मिल जाए। तो ऐसे बच्चे जो कि टॉपर टाइप के हैं और टॉप रैंक हासिल किए हैं अपने एमपी के मेरिट लिस्ट पे, उनका ये उम्मीद होती है कि हमें ऑल इंडिया से भी कोई अच्छा कॉलेज मिल जाए, तो वो ऑल इंडिया की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो वो कॉलेज मेनली जो बच्चे होते हैं मेनली वो एम जे एम इंदौर या फिर जीएमसी भोपाल में होते हैं, तो अपग्रेडेशन करा के ऑल इंडिया की काउंसलिंग में चले जाते हैं। मीन्स वो साइमल्टेनियसली वहाँ की भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं और एमपी की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। तो जब वो बच्चे ऑल इंडिया में यहाँ से चले जाएंगे एम जे एम इंदौर और जीएमसी भोपाल वाले, तो अब उतनी सीट वो जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उतनी सीट इस कॉलेज की वैकेंट हो जाएगी। जब इतनी सीट यहाँ पे वैकेंट हो गई तो जब आप अपग्रेडेशन कराएंगे, सपोज आप एनएससीबी जबलपुर में हैं और यहाँ पे अब 20 सीट वैकेंट हो गई, ठीक है, और यहाँ से मान लो 10 बच्चे, ऐसे टोटल 30 बच्चे यहाँ चले गए, तो टोटल 30 सीट की वैकेंसी यहाँ पे क्रिएट हो गई। जब ये 30 सीट की वैकेंसी क्रिएट हो गई मीन्स 30 नए बच्चे और आएंगे, तो अब वो बच्चे कहाँ से आएंगे, नीचे के कॉलेज से आएंगे, क्योंकि इनके बच्चों ने अपग्रेडेशन कराया है। अब एक फैक्टर तो ये हो गया कि बच्चे कुछ ऑल इंडिया में चले गए। सेकंड फैक्टर क्या हो गया कि आपकी यदि कैटेगरी अपग्रेड हो गई, कुछ बच्चे का ओबीसी से ईडब्ल्यूएस से वो यूआर की सीट ले लिए, तो पहला फैक्टर हो गया ऑल इंडिया, सेकंड फैक्टर हो गया कैटेगरी अपग्रेडेशन, और तीसरा फैक्टर तो आप समझ ही रहे हैं कि यदि कोई बच्चा यहाँ से जीएमसी भोपाल में आ गया या फिर यहाँ से एमजीएम इंदौर में आ गया या फिर जीएमसी भोपाल से इंदौर में आ गया, तो अब उतनी सीट जीएमसी भोपाल में कम हो गई तो ये अब नीचे के कॉलेज द्वारा भरी जाएगी, मतलब नीचे के कॉलेज के बच्चे अब इसको जीएमसी भोपाल लेंगे तो उससे फिर यहाँ पे सीट वैकेंट हो जाएगी, फिर यहाँ की सीट इसके नीचे के कॉलेज वाले भरेंगे, फिर यहाँ सीट वैकेंट हो गई, फिर यहाँ जब यहाँ सीट वैकेंट हो गई तो अब सैम्स इंदौर का बच्चा यहाँ आ जाएगा, फिर यहाँ सीट वैकेंट हो गई तो फिर यहाँ आ जाएगा। तो इससे आप समझ पा रहे हैं कि ऐसा चलते रहता है। तो जो सबसे जो मॉइटी क्रिएट होनी चाहिए वो होनी चाहिए सबसे ऊपर में, और वो होती है एक तो बच्चे ऑल इंडिया में चले जाते हैं, दूसरा उनकी कैटेगरी अपडेट हो जाती है, और एक फैक्टर आता है कॉलेज अपग्रेडेशन वाला। I hope कि आप समझ रहे हैं कि कैसे सीट्स खाली होती है और आपको 2nd Round में कैसे सीट्स अलॉट होती है और कट ऑफ क्यों कम हो जाता है, ठीक है। तो यही रीज़न होता है। अब सपोज़ किसी को सैम्स इंदौर मिल गया, वो सतना में आ गया, तो फिर यहाँ पे सीट खाली हो गई, फिर यहाँ पे आर डी जी एम सी का बच्चा आ गया, फिर यहाँ खाली हुआ तो यहाँ का बच्चा आ गया, और सबसे लास्ट कॉलेज है वो ये, तो यहाँ पे यहाँ का बच्चा आ गया। अब ऐसा बच्चा जिसको फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज ही नहीं मिला, जब यहाँ पे सीट खाली हो जाएगी तो फिर जिसको कॉलेज नहीं मिला उसको अभी कॉलेज मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ऐसे बच्चे जिनको फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज नहीं मिला होता है उनको भी कॉलेज मिल जाता है, और ऐसे बच्चे जिन्हें कॉलेज मिला होता है वो अपग्रेड करा के दूसरे कॉलेज में चल जाते हैं। तो ये ड्यू टू दी इन तीन फैक्टर के कारण, ठीक है। I hope कि आप अब समझ गए हैं कि कैसे ये होता है अपग्रेडेशन और कट ऑफ क्यों डिक्रीज होता है। अब आप देखिए कि यदि मान लो कि यहाँ पे 20 से 30 बच्चे ही ऊपर ऑल इंडिया में गए और कुछ की कैटेगरी अपग्रेड हुई, तो यहाँ पे डिफरेंस कम है, लेकिन यही सब चीज़ें नीचे के कॉलेज में आते जाएंगे तो ये बढ़ते जाएगी, ठीक है। तो जो डिफरेंस होना चाहिए मार्क्स का वो ऊपर के कॉलेज में थोड़ा कम होता है, लेकिन आप जैसे जैसे नीचे आते जाते हैं तो जो डिफरेंस है मार्क्स का वो इंक्रीज होता जाता है, ठीक है। यहाँ आते तक बहुत ज़्यादा हाईएस्ट हो जाता है। अब ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है कि ऐसे ऐसे होता है। अब आपको कुछ डाटा भी देखना होगा ना, जिससे आप और पूर्णतः विश्वास कर पाए कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो अब मैं आपको लास्ट ईयर का डाटा दिखाता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपको फर्स्ट राउंड में कौन सा कॉलेज किस मार्क्स तक मिला है, प्राइवेट कॉलेज, ठीक है, तो जिससे आप और समझ पाएंगे। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि 2023 में फर्स्ट राउंड का जो कट ऑफ है वो सैम्स इंदौर का गया है यूआर कैटेगरी के लिए 548 मार्क्स, ओबीसी के लिए गया है 542, एससी के लिए 416 एंड एसटी के लिए 314। मतलब फर्स्ट राउंड में आपको इतने मार्क्स पे, ये क्लोजिंग मार्क्स बता रहा हूँ कि मिनिमम इतने मार्क्स पे आपको ये कॉलेज मिला है, ठीक है, फर्स्ट राउंड में। अब 2nd Round में जो डिफरेंस आएगा, लगभग हम, अ, प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो 6 से 7 मार्क्स का डिफरेंस आता है। इसमें ज़्यादा डिफरेंस इसलिए क्योंकि आप, मैंने आपको बताया कि जितना आप ऊपर रहेंगे उतना डिफरेंस कम आता है, जितना आप नीचे जाएंगे उतना डिफरेंस ज़्यादा आता है। तो प्राइवेट कॉलेज तो नीचे की कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ डिफरेंस ज़्यादा आएगा, लेकिन इधर पे और ज़्यादा डिफरेंस आएगा, मतलब आप 10 से 12 नंबर भी मान सकते हैं इधर है कॉलेज के लिए, लेकिन यहाँ पे लगभग 5 से 6 मार्क्स या फिर 6 से 7 मार्क्स, ठीक है। अब आर डी जी एम सी की बात करूँ तो ये 542 पे मिला, ओ बी सी में 538 पे, 410, 307। ये आप डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज के यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने सबकी लिस्ट बना के आपको दे दी है। आप यहाँ पे देखिए एल एन एम सी 510, 504, 374, 265, इंडेक्स 501, ठीक है, एल एन सी टी 490, अमलतास 489, आर के डी एफ 480, ये महावीर और ये। अब आप देखिए कि इस ईयर क्या है डिफरेंस। इस ईयर टोटल 12 कॉलेज है जो कि फर्स्ट राउंड से ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लास्ट ईयर सिर्फ 9 कॉलेज ने ही पार्टिसिपेट किया था।
और इस ईयर दो न्यू कॉलेज आए हैं, मिम्स भोपाल एंड रामकृष्णा भोपाल, ठीक है। जो सुख सागर मेडिकल कॉलेज है, इसने लास्ट ईयर पार्टिसिपेट किया था, लेकिन सिर्फ इसने मॉपअप राउंड में किया था पार्टिसिपेट, तो ये 2nd Round में भी नहीं था और फर्स्ट राउंड में भी नहीं था। तो ऐसे टोटल इस बार 12 कॉलेजेस है। अब आप देखिए कि पह-, पिछले टाइम 10 कॉलेज थे, लेकिन जो सुख सागर था वो 10वां नंबर का था, जो कि मॉपअप राउंड में आया, इसलिए कट ऑफ और कम हो गया था मॉपअप राउंड में। लेकिन आप देखिए कि इस बार सारे कॉलेज फर्स्ट राउंड से ही काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए, मीन्स ऑलरेडी पहले से वहाँ पे सीट ऑक्यूपाई है। तो अब उतना जो डिफरेंस है लास्ट ईयर जैसा नहीं आएगा। सिर्फ डिफरेंस एक ही कॉलेज क्रिएट कर सकता है, वो है इंडेक्स, ठीक है। इंडेक्स में अभी 150 सीट्स है, लेकिन और सीट्स बढ़ गई है, उसको फिर से परमिशन मिल गई तो 250 सीट्स हो गई है। अब ये जैसे ही सपोज मान लीजिए कि 2nd Round में 250 सीट्स हो गई, तो इसके नीचे के जितने कॉलेज है जैसे L N C T, Amaltas, R K D F, तो इनका कट ऑफ और ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन जो इसके ऊपर के कट ऑफ है, ठीक है, इसके जो ऊपर के कॉलेज इनका कट ऑफ लगभग, ठीक है, 6 से 7 मार्क्स ही डिक्रीज होगा, इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। लेकिन, अ, इंडेक्स के नीचे वाले के कट ऑफ में लगभग 8 से 9 मार्क्स का डिक्रीज आ जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें सीधे 100 सीट्स बढ़ जाएगी तो और ज़्यादा भी डिफरेंस आ सकता है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। और ये जो आप देख रहे हैं ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी का है। तो जो सबसे ज़्यादा कट ऑफ गया है वो गया है सैम्स इंदौर का, जिसमें एस टी कैटेगरी का 314, एस सी का 416, ओ बी सी का 542 और यू आर और ई डब्ल्यू एस का 548। आपको बता दूं कि जो प्राइवेट कॉलेज होता है उसमें ई डब्ल्यू एस का कोई कोटा होता नहीं है, तो जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी होती है उसको यू आर से ही सीट मिलती है, जो कि 548 नंबर पर मिला है। अब हम आपको बताते हैं कि सबसे कम कट ऑफ गया है 471 नंबर रामकृष्णा भोपाल का, 468 गया है ओबीसी कैटेगरी से, एससी से 342 और एससी एसटी कैटेगरी से 226, ठीक है। अब ऐसे बच्चे जो कि बॉर्डर लाइन पे, मीन्स जिसके 465 है, 470 है, तो यार देखो आप बॉर्डर लाइन पे हैं तो यहाँ सीट्स बढ़ेगी कहाँ पे, अमलतास मेड-, इंडेक्स मेडिकल कॉलेज में, तो इसका जो डिफरेंस आएगा उसके डिफरेंस के कारण आपको फिर यहाँ पे सीट मिल जाएगी, ठीक है। यदि आपके इससे यदि, अ, 6 से 7 मार्क्स का डिफरेंस है तो आपको 100% सीट मिल जाएगा, वो भी कौन सा कॉलेज मिलेगा, रामकृष्णा कॉलेज मिलेगा। तो ये फर्स्ट राउंड का कट ऑफ था। अब मैं आपको बताता हूँ कि लास्ट ईयर कितना डिफरेंस आया था फर्स्ट और 2nd Round के कट ऑफ में, ठीक है। तो देखिए ये है सैम्स इंदौर का कट ऑफ जो कि 532 मार्क्स पे फर्स्ट राउंड पे मिला और सेकंड में देखिए 530 मार्क्स पे मिला, सिर्फ 2 मार्क्स का डिफरेंस आया। अमलतास देवास की बात करूँ तो ये 477 मार्क्स पे मिला और यहाँ पे ये मिला 469, मीन्स 8 मार्क्स का डिफरेंस आया। तो आप देखिए कि जो सबसे ऊपर के कॉलेज है वहाँ पे डिफरेंस कम है, लेकिन आप नीचे गए तो यहाँ पे डिफरेंस ज़्यादा है। इसका जो कारण है मैंने आपको बता दिया है। अब मैं बात करता हूँ ओबीसी कैटेगरी की। तो ओबीसी कैटेगरी में आप देखिए कि 516 मार्क्स पे मिला चिरायु, जो कि यहाँ 515 पे मिला। सैम्स 525 पे मिला, यहाँ 510, मतलब देखिए कि डिफरेंस सिर्फ 1 से 2 मार्क्स का ही है। लेकिन आप नी-, सबसे नीचे के अमलतास की बात करें तो ये 474 पे मिला और यहाँ पे 463। आप देखिए कि डिफरेंस बढ़ गया, ठीक। एससी की बात करूँ तो एससी में 371 पे मिला, यहाँ 347 पे मिल गया, यहाँ 339 पे मिला, यहाँ 255, मतलब डिफरेंस बहुत ज़्यादा आ गया एससी कैटेगरी में।
तो यूआर और ओबीसी में उतना डिफरेंस नहीं आता है, एससी में ज़्यादा डिफरेंस आ गया। फिर मैं बात करूँ एसटी कैटेगरी की तो ये दो सौ छियासठ पे मिला और ये 259 पे मिला, यहाँ पे 201 में मिला, यहाँ पे 183 पे मिला। तो आप ये देखिए कि ये है लास्ट ईयर का डाटा 2022 का, उसमें आप देखिए कि सबसे ऊपर जो कॉलेज है उसमें डिफरेंस थोड़ा कम आ रहा है, नीचे के इसमें ज़्यादा आ रहा है। तो अब इससे हमें एक आइडिया लग गया कि इस ईयर का जो कट ऑफ है वो क्या हो सकता है, ठीक है। अब आपको ये बता दूं कि आपका जो 2nd Round था लास्ट ईयर, उसमें सीट्स इंक्रीज हुई थी, चिरायु में बढ़ी थी, सैम्स में बढ़ी थी, तो ऐसे दो तीन कॉलेज में सीट्स बढ़ी थी, उसके वजह से इतना डिफरेंस आया। अब देखिए इस बार सीट्स वगैरह कुछ बढ़ी नहीं है, सिर्फ सीट बढ़ सकती है तो बढ़ सकती है इंडेक्स मेडिकल कॉलेज में, ठीक है। अब वो 2nd Round में बढ़ा रहे हैं कि मॉपअप में, वो पता नहीं, यदि 100 सीट्स बढ़ेगी तो 100 सीट्स के बाद इसके जो नीचे कॉलेज है उनको बहुत बेनिफिट होगा। तो अब मिनिमम आपको कितने मार्क्स लेके चलना है, तो यदि आपके 6 से 7 मार्क्स का डिफरेंस है, ठीक है, तो 6 से 7 मार्क्स कट ऑफ डिक्रीज होगा। किसका? प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का, ठीक है। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का जो कट ऑफ है वो 6 से 7 मार्क्स डिक्रीज होगा हर कैटेगरी में। एस सी एस टी में और ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन O B C, E W S और यू आर कैटेगरी में 6 से 7 मार्क्स का डिक्रीज देखने मिलेगा, ये जो ऊपर के कॉलेज है इनमें, ठीक। और नीचे जो डिफरेंस है वो और बढ़ सकता है। मतलब ये कि यदि किसी बच्चे को अभी 548 मार्क्स पे फर्स्ट राउंड में अरबिंदो मिला है, तो ऐसा बच्चा जो कि यहाँ 542 वाला है आर डी जी एम सी का, उसे ये चाहिए तो उसे ये मिल सकता है 542 मार्क्स पे भी। मीन्स इस कॉलेज का जो कट ऑफ होगा वो 542, 543 जा सकता है 2nd Round में, ठीक है। C M, C M, C M S मतलब चिरायु मेडिकल कॉलेज की बात करूँ तो इसमें 531 नंबर पे मिला है, तो इसमें आप 525 प्लस में भी ये कॉलेज की उम्मीद कर सकते हैं कि आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। तो ऐसे ही आप हर एक कॉलेज का निकाल सकते हैं। मेरा ये सब बताने का उद्देश्य आपको स्पून फीडिंग नहीं कराना है कि आपको इस कॉलेज पे मिल, इस मार्क्स पे कॉलेज मिल जाएगा। आपको ये समझाना है कि कैसे कट ऑफ डिसाइड होता है और आप खुद ही एक अंदाज़ा लगा पाएंगे कि हाँ मेरे इतने मार्क्स है तो मुझे कॉलेज मिल जाएगा। उसके लिए आप इस लिस्ट का रेफरेंस लीजिए और ये जो मैंने आपको लिस्ट प्रोवाइड किया है फर्स्ट राउंड में कि कौन सा कॉलेज किस मार्क्स तक क्लोज हुआ है, इसका, इसको आप दोनों को देख के एक आप आइडिया लगा लेंगे कि मुझे कौन सा कॉलेज 2nd Round में मिल जाएगा और कितना उस कॉलेज से कट ऑफ जाएगा। तो जो अल्टीमेट जो पॉइंट था वही था कि 6 से 7 मार्क्स डिक्रीज होगा कट ऑफ हर एक कॉलेज का और इंडेक्स के नीचे वाले का और ज़्यादा भी होगा, जिससे बच्चों को बेनिफिट होगा। I hope कि आप सबको समझ गए हैं और आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको ऐसे ही जानकारी मिलते रहती है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि वो समझ सके कि मेरे इतने मार्क्स हैं तो मुझे कौन सा कॉलेज मिल सकता है या फिर मिलना चाहिए। I hope कि आपके अब सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। So thank you so much for watching this video. Take care, bye bye.